तो यहाँ पे हमने ले लिए हैं अंडे। अब देखो संडे हो या मंडे रोज़ खाने चाहिए अंडे तो इन्हीं अंडों को गरम गरम पानी में डाल देंगे और अच्छे से बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे लगभग छः से सात अंडे मैं ले रही हूँ और फिर उन्हें बॉईल होने के लिए छोड़ दिया है। जब हमारे अंडे छः से सात मिनट के बाद बॉईल हो जाएँ तो एक कढ़ाई लेंगे, उसके अंदर ऑयल गरम कर लेंगे एक चम्मच के करीब। फिर उसके अंदर इस तरीके से अंडे डाल देंगे और ऊपर से डालेंगे आधा चम्मच के करीब हल्दी और अच्छे से इसे मिक्स कर कर रोस्ट कर लेंगे, यानी कि गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। एक बार हमारे अंडे इस तरीके के गोल्डन ब्राउन हो जाएँ तो फिर हमें करना कुछ नहीं है, इन्हें साइड में प्लेट में निकाल लेना है। और उसी कढ़ाई के अंदर, उसी ऑयल में हमने थोड़े से खड़े मसाले, जैसे कि दो लौंग, एक तेज़ पत्ता और साथ साथ कुटी हुई काली मिर्च डालेंगे। और फिर यहाँ पे बारीक चॉप किया हुआ लहसुन, अदरक और प्याज और हरी मिर्च डाल देंगे। तो यहाँ मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, साथ ही साथ छः से सात लहसुन की कलियाँ और दो इंच के करीब अदरक और एक हरी मिर्च ले ली है। सब कुछ अब हमें अच्छे से पका लेना है और तब तक पकाएँगे जब तक कि प्याज जो है वो अच्छे ब्राउन कलर के ना हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज ने अपना रंग बदल लिया है, अच्छे से ब्राउन कलर के हो रहे हैं। इसे लगभग दो से चार मिनट पकाएँगे। उसके बाद इसमें जाएगा एक चम्मच के करीब नमक। नमक के साथ साथ थोड़े मसाले और इसके अंदर चले जाएँगे। तो इसमें हम डालने वाले हैं एक चम्मच के करीब लाल मिर्च, एक चम्मच के करीब सूखा धनिया और आधा चम्मच के करीब कसूरी मेथी। सब कुछ हमने अच्छे से मिक्स करना है। याद रखिए इसे लो फ्लेम पर रख के हमने भूनना है ताकि हमारे जो मसाले हैं वो बिल्कुल भी ना जलें। तो अच्छे से इसे लो फ्लेम पर रख लेंगे और भूनने के बाद आप देखेंगे बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब इसे अच्छे से हमने जब तक कि आप देख लीजिए साइड में ऑयल निकल रहा है तब तक पकाना है। फिर इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर ऐसे बारीक कटे हुए हमने ऐड कर देने हैं। अब इसे मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद इसे तब तक पकाएँगे कवर करके जब तक कि ऑयल अलग सेपरेट ना हो जाए और टमाटर मसाले में कुक ना हो जाए। तो हमारा मसाला 90 परसेंट रेडी है। अब इसके अंदर गर्म पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं लगभग दो कप के करीब पानी डाल रही हूँ। आपको अगर गाढ़ी ग्रेवी चाहिए तो आप एक कप डालिए और थोड़ी पतली चाहिए तो आप दो कप के करीब डाल दीजिए। और ये हमारी ग्रेवी बिल्कुल रेडी है। अंडे को इसमें कट करके डाल देंगे, ऊपर से थोड़ा गरम मसाला डालेंगे और हरा धनिया डाल के गर्मा गर्म सर्व करेंगे। अब इसे सर्व आप जो हैं बहुत सारी चीज़ों के साथ कर सकते हैं, आगे मैं अभी वीडियो में आपको बताती हूँ। और साथ ही साथ और भी एक चीज़ आपके साथ मसाले पराठे की रेसिपी भी शेयर करती हूँ, जो इन अंडों के साथ बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगेंगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगी। तो ये हमारे आप देख लीजिए ग्रेवी कितनी अच्छी बनी है, एग बिल्कुल रेडी है। साथ में एक स्टार्टर भी बता देती हूँ जो कि एग्स के साथ ही बनेगा। तो यहाँ पे छः से सात अंडे लेंगे, फिर से उन्हें बॉईल कर लेंगे। आप एक साथ ही सारे अंडे बॉईल कर सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर इस तरीके के हल्के हल्के क्रैक बना देंगे। अब क्रैक करने के बाद अंडों को हमने थोड़े से कलर वाले पानी में डाल देना है। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ हल्का सा यहाँ पे फ़ूड येलो कलर तो आप चाहें तो इसकी जगह हल्दी भी डाल सकते हैं या तो फिर बीट रूट भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे अच्छे से 20 मिनट के बाद जब आप इसका शेल उतारेंगे तो ऐसे आपके स्पाइडर एग्स बन के रेडी होंगे। अब जो बच्चे अंडे नहीं खाते हैं उनके लिए बहुत ही बेहतरीन रेसिपी है। तो यहाँ पे हमारे स्पाइडर एग्स रेडी हैं। स्पाइडर एग्स को अच्छे तरीके से हमने काटना है। उससे पहले यहाँ पे पापड़ ले लेंगे। पापड़ की भी इस तरीके से स्ट्रिप्स काट के अच्छे से उसको भून लेंगे। अब इन एग्स में से बीच में से हमने येलो पोर्शन हटा दिया है। अंदर इसके थोड़ा सा चूरमा यानी कि सैलेड, प्याज, टमाटर, खीरा ऐसे कट करके डाला है। ऊपर से इसके ऊपर पापड़ लगा दिया है। तो यहाँ पे हमारा ये जो अंडा वाला सैलेड था वो भी रेडी है, ग्रेवी भी रेडी है हमारी। अब इसके बाद सैलेड यहाँ पे कुछ इस तरीके से मैंने काट लिया है। अगर आपको ये इस तरीके से सैलेड काटना सीखना है तो नीचे comment में मुझे ज़रूर बताइए, मैं आप सबके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। उसके बाद यहाँ पे हम ले लेंगे इस तरीके के मोटे आटे की लोई और अच्छे से इसे बेल लेंगे। बेलने के बाद इसके अंदर हमने डाल देना है पराठा मसाला। मैं यहाँ भोज का पराठा मसाला यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो कोई भी कंपनी का पराठा मसाला यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से डालने के बाद ऐसे पतले पतले आप चाकू से या पिज़्ज़ा कटर से इसकी स्ट्रिप्स काट लीजिए और इसे आएँ ताएँ करके इस तरीके से अच्छे से फोल्ड कर लीजिए। अब हम इसे लट्टू की तरह गोल घुमा लेंगे। लट्टू की तरह गोल घुमाने के बाद ये हमारे लच्छे पराठे का बेस बिल्कुल तैयार है, लच्छे तैयार हैं। हल्का सूखा आटा लगा के इसे एकदम मुलायम हाथों से हमने ढाई किलो के हाथों से नहीं 200 ग्राम के हाथों से बिल्कुल मुलायम हाथों से इसको बेल लेना है ताकि इसके जो लच्छे हैं वो चिपके ना एक दूसरे के साथ और एकदम अच्छे से पराठा रेडी हो जाए। ये हमने यहाँ पे यूज़ किया था भोज का ये वाला पराठा मसाला, आपको इनकी वेबसाइट पे इजीली मिल जाएगा या अमेज़ोन पे भी मिल जाएगा। अब तवे को इसको लो फ्लेम पे पकाना है क्योंकि पराठे लो फ्लेम पर ही बनते हैं। दोनों साइड से लाइट ब्राउन कर लेना है और हमारा पराठा रेडी है, हमारा अंडा रेडी है और सैलेड भी रेडी है और स्टार्टर्स भी रेडी है। अब आप चाहें तो साथ में बिरयानी भी सर्व कर सकते हैं या मेरी तरह मैंने यहाँ पीले वाले चावल बनाए हैं, इसकी रेसिपी मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे डाल दी है। आप नीचे comment सेक्शन में मुझसे लिंक भी ले सकते हैं। तो ये टेस्टी सी बिरयानी वेज वाली, साथ में अंडे की सब्जी, साथ में अंडे का स्टार्टर और साथ में मसाला पराठा सब तैयार है। तो खाओ पियो मज़े करो। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ और नीचे comment करके मुझे ज़रूर बताइए कि ये वीडियो आपको कैसी लगी और साथ साथ में आप फ्यूचर में कैसी वीडियो देखना चाहते हैं। रमज़ान मुबारक।